नाज़रीन 2021 से लेके अमेरिका की ये कोशिश रही है कि किसी तरह से बांग्लादेश को इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी के अंदर शामिल किया जाए। अब ये Indo Pacific strategy anti China strategy है, ये तो सबको पता है। अमेरिका कहता है कि we want free and open Indo Pacific region, यानी इंडियन ओशन का जो रीजन है या पैसिफिक जो रीजन है, ये हमें फ्री और ओपन चाहिए। आ, कहने का तो ये कहते हैं, लेकिन असल में इनका कहने का मतलब ये होता है कि इस पर चाइना की डोमिनेंस ना हो, और इसी हवाले से ये चीज़ फिर डिज़ाइन की गई है। लिहाजा जितने भी मुल्क जिनको अमेरिका घेरने की कोशिश करता है कि आप इसके अंदर आ जाएं हमारी इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी में, वो फूंक फूंक के कदम रख रहे होते हैं, क्योंकि चाइनीज़ दूसरी तरफ से ओपन होते हैं बहुत ज़्यादा। वो इस पर क्रिटिसाइज़ भी करते रहते हैं कि basically these are the tools for the containment of China. अब एज I said 2021 से बांग्लादेश को ये घेरने की कोशिश कर रहे हैं कि आप इसका हिस्सा बन जाएं, ऑफिशियली फॉर्मली एक्टिव मेंबर बन जाएं। इसी के चलते अमेरिकन्स पहले बाकी मुल्कों की तरह बांग्लादेश के लिए भी प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं और उसका सोल्यूशन फिर वो इस तरह से ऑफ़र करते हैं कि आप हमारे साथ कोऑपरेट करें, हम आपके साथ कोऑपरेट करेंगे। मिसाल के तौर पर दिसंबर 2021 में 2021 के दिसंबर में इन्होंने रब फोर्स के ऊपर बैन लगा दिया, सैंक्शंस लगा दिए उन्होंने। और अब ये जो सैंक्शंस लिफ्ट करना है, अब ये रब फोर्स इंपॉर्टेंट इसलिए है, शेख हसीना के लिए भी इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये कहा जाता है कि रब फोर्स को पॉलिटिकल मकासद के लिए भी यूज़ किया जाता है बांग्लादेश में, यानी शेख हसीना के जो अपोनेंट्स हैं उनको पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए भी रब फोर्स जो है वो यूज़ होती है। लिहाजा अमेरिकन्स ने एक तरह से मशरूत कर रखा है कि अगर बांग्लादेश कोऑपरेट करता है हमारे साथ तो हम रब फोर्स के ऊपर सभी सैंक्शंस लगाएंगे वगैरह वगैरह। डोनाल्ड लू साहब अमेरिका के असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, जिनको पाकिस्तान के अंदर रिजीम चेंज मास्टर कहा जाता है पीटीआई वालों की जानिब से, ये जब बांग्लादेश आए एक दो रोज़ पहले, तो इन्होंने भी रब फोर्स के हवाले से कहा कि हमें बड़ी खुशी हुई है कि एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग्स जो है वो कम हो गई हैं, यानी कि इस बार उन्होंने कुछ सॉफ्ट स्टांस लिया है रब फोर्स के ऊपर, लेकिन बैन हटाने के बारे में उन्होंने कोई बात नहीं की। अब एक बार फिर से अमरीकी ये जो बांग्लादेश को कह रहे हैं कि आप हमारे इंडो पैसिफिक में आ जाएं, तो बांग्लादेश का एक प्रीवियस एक्सपीरियंस है इस हवाले से, और वो एक्सपीरियंस ये है कि चाइनीज़ इनके ऊपर फिर दूसरी तरफ से दबाव डाल रहे होते हैं कि ये एंटी चाइना एक प्लेटफॉर्म है, इसमें शामिल मत होइएगा। तो एक्सपीरियंस बांग्लादेश के पास है ऑलरेडी कि रेड लाइन्स हैं कुछ चाइना की इस हवाले से, तो बांग्लादेश उन रेड लाइन्स को अब भी क्रॉस करने को तैयार नहीं है। ये जो दोबारा अमेरिका ने कोशिशें शुरू की हैं ना कि बांग्लादेश को हमने घेरना है और इसके अंदर लेकर आना है, बांग्लादेश अभी तक उनकी बात नहीं मान रहा उस तरह से। इंडिया का एक न्यूज़ आउटलेट है द इकोनॉमिक टाइम्स, उन्होंने इस हवाले से दो तीन बड़ी इंपॉर्टेंट बातें लिखी हैं कल।
और वैसे मुझे ज़ाती तौर पर एक बात की बड़ी खुशी है कि बांग्लादेश का जो फॉरेन मिनिस्टर है ए के अब्दुल मोमिन, जो कि मुझे पसंद है ज़ाती तौर पर वैसे, ए के अब्दुल मोमिन काफ़ी खुला डोला बंदा है, यानी ट्रांसपेरेंट किस्म का बंदा है, जो बात होती है वो कह देता है। आप एक्सपेक्ट नहीं करते कि इस तरह एक शेख हसीना की फर्म गवर्नमेंट, स्ट्रांग गवर्नमेंट है और उनका मुकम्मल तौर पर कंट्रोल है हर इदारे के ऊपर, लेकिन उसके बावजूद आप देखें कि उनका जो फॉरेन मिनिस्टर है वो सीधी बात करता है हमेशा। आपको इंडिया को भी कभी कभी वो क्रिटिसाइज़ करता हुआ नज़र आता है ओपनली। अब अमेरिका की इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी के लिए भी उन्होंने खुली डुली बात की है। अभी आपको बताता हूँ उन्होंने कहा क्या है, बिल्कुल सीधी बात उन्होंने अपनी आवाम से की हुई है। दी इकोनॉमिक टाइम्स इस हवाले से कह रहा है कि Bangladesh remains a hesitant on backing Biden's Indo Pacific strategy. वैसे ये ट्रंप साहब के दौर में बनी थी, बाइडन ने इसके अंदर मॉडिफिकेशंस कुछ की हुई हैं, तो ये बाइडन्स इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी नहीं है, ये ट्रंप के दौर में भी इसका खाका बन गया था। अब वो जो ए के अब्दुल मोमिन साहब के लिए मैंने बात की उस हवाले से देखें वो क्या लिख रहे हैं द इकोनॉमिक टाइम्स वाले। ए के अब्दुल मोमिन साहब को कोट करते हुए वो कह रहे हैं कि it is not that transparent, Indo Pacific strategy के लिए कह रहे हैं it is not that transparent, it's not mentioned there how it will bring benefits, we are studying. अब देखिए ये सीधी सीधी, इससे ज़्यादा क्लियर नहीं हो सकता कि ये थोड़ा सा जो है ना एक मुबहम किस्म की है, मतलब ये ट्रांसपेरेंट नहीं है, कुछ गोल मोल सी है, और ये भी नहीं क्लियर कि हम अगर जाएंगे भी तो उसमें फ़ायदा क्या होगा, हमें ये भी नहीं पता। <laughs> देखें दाद देनी पड़ेगी बंदे को, अमेरिका के प्रेशर के बावजूद भी देखें वो सीधी बात कर रहा है कि हमें ये समझ में नहीं आ रहा कि हम इसके अंदर जाएंगे तो क्या मिलेगा हमें, क्या बेनिफिट्स हैं, ऐसा क्या है। रिस्क तो बड़ा है ना, चाइना को हम जो है वो नाराज़ करेंगे, लेकिन हमें फ़ायदा क्या है ये हमें नहीं पता। इसका मतलब ये डिप्लोमेटिक ज़बान में अमेरिकन्स को नो बोल रहे हैं, असल में अमेरिकन्स को नो बोल रहे हैं। वी आर स्टडीइंग का मतलब ये होता है कि आप इसको जो है ना डिले कर दें, वो होता है ना सर्द खाने में रख दें तो पड़ा रहेगा उधर, मतलब ये बात को ड्रैग करने का एक डिप्लोमेटिक जो अंदाज है वो है कि अमेरिकन्स नाराज़ भी ना हो। ऑफिशियली हम नो नहीं बोल रहे, हम तो ये करें, हम तो स्टडी कर रहे हैं, समझ में नहीं आ रहा है इसमें बेनिफिट्स क्या हैं, आप जो हमें बता रहे हैं हमें समझ में नहीं आ रहा है कि उसमें हमारा क्या बेनिफिट है। मतलब आप अमेरिकन्स जो हमें बता रहे हैं वो तो आपका बेनिफिट है सारा का सारा, हमारा क्या है इसमें, दैट वी डोंट नो, इसीलिए हम स्टडी कर रहे हैं। तो ये देखें बड़ा क्लियर उन्होंने बात की है कि अपनी पब्लिक का हमें नहीं पता कि हमारी पब्लिक का इसमें क्या बेनिफिट है, तो क्रेडिट जाता है इनको वो सीधी बात करने के लिए। मैंने जैसे कि शुरू में कहा इनके अंदर ये क्वालिटीज़ हैं, दैट्स वाई पर्सनली मैं इनको पसंद करता हूँ। शेख हसीना की गवर्नमेंट की बहुत सारी बातें अपनी जगह which I don't agree also, लेकिन ये जो उनका फॉरेन मिनिस्टर है ये मेरे ख्याल से अवेलेबल जो ऑप्शन है उनके पास उनमें सबसे बेहतरीन बंदा आई थिंक ये है अब्दुल मोमिन जो है। अच्छा, ये जब मिले हैं ना ए के अब्दुल मोमिन साहब regime change expert Donald Lu साहब से, जिनको पाकिस्तान के अंदर पीटीआई वाले रिजीम चेंज एक्सपर्ट कहते हैं और कहते हैं इमरान खान की गवर्नमेंट गिराने में इसका हाथ है।
तो जब ये उनसे मिले हैं तो अब्दुल मोमिन साहब उनसे कह रहे हैं कि भाई ये जो रब फोर्स पे आपने हमारे जो बैन लगाया हुआ है, ये कब लिफ्ट कर रहे हैं और क्यों बैन लगाया हुआ है, ज़रा इसके बारे में अपडेट दें। तो डोनाल्ड लू जो है ना वो बात गोल कर गया है। द इकोनॉमिक टाइम्स ही इस हवाले से रिपोर्ट कर रहा है, कोट कर रहा है डोनाल्ड लू को। डोनाल्ड लू कह रहा है कि we had quite good discussions about the RUB. If you have seen the statement this week by Human Rights Watch, they recognized and we recognize tremendous progress in the area of reducing extrajudicial killings by the RUB. This is amazing work, Lu said during a joint press briefing on Sunday after meetings with Momen and Foreign Secretary Masood bin Momen. तो basically this is a nothing statement, this is a nothing statement. वो बड़ा अच्छा वो कमाल की उन्होंने जो है ना वो ज़बरदस्त किस्म की उन्होंने प्रोग्रेस की है, एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग्स कम हो गई हैं, ये हो गया वो हो गया, लेकिन the main thing is that ban आप कब हटा रहे हैं इनके ऊपर से, वो बात उन्होंने कुछ नहीं की, गोल कर गए सारी की सारी बात को। असल बांग्लादेश का इशू ये है कि ये जो बांग्लादेश के अंदर लॉ एंड ऑर्डर है ना, देखें रब फोर्स की बाकी बातें अपनी जगह, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग और ये सारा कुछ, लेकिन ये भी फैक्ट है कि ये जो काउंटर टेररिज्म ऑपरेशंस होते हैं बांग्लादेश के अंदर, उसमें रब फोर्स का बड़ा इंपॉर्टेंट हाथ होता है, उसमें भी वो एक मेन फोर्स के तौर पर यूज़ होते हैं। तो जब उनके ऊपर सैंक्शंस लगे हुए हैं तो बहुत सारे काम इनके नहीं हो पा रहे हैं, मतलब इनके लिए प्रॉब्लम्स हो रहे हैं, ये डायरेक्टली प्रोक्योरमेंट भी नहीं कर पा रहे बहुत सारे इक्विपमेंट्स की जो कि ये खुद कर रहे होते हैं, और बाकी भी जो इनके बाहर से रिलेटेड ऑपरेशन होते हैं, बांग्लादेश के बाहर से रिलेटेड जो भी इनके लॉजिस्टिक्स के मसले होते हैं और जितना भी होता है, उनमें इनको प्रॉब्लम्स हो रहे हैं। तो इसीलिए इनके ऊपर से बैन हटाना बांग्लादेश के लिए ज़रूरी है। लेकिन अमेरिका अभी तक जो है वो प्रेशर, इसको प्रेशर टेक्टिक के तौर पर यूज़ कर रहा है कि हमारे इंडो पैसिफिक में आ जाओ तो हम ये सारा कुछ कर देंगे आपके लिए। मैंने शुरू में भी कहा था अमेरिका के लिए बांग्लादेश के जो अपोजिशन है या बांग्लादेश के, इनका कोई सरोकार नहीं होता किसी भी मुल्क के अंदर क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। देखें ना, इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा ह्यूमन राइट्स की वायलेशन इंडिया के अंदर हो रही है, रीजन के अंदर, चाहे वो दलित हों, उनके साथ देखें हिंदुत्ववादी ठग क्या कर रहे हैं, मुसलमानों के साथ क्या कर रहे हैं, उधर मस्जिदें तोड़ी जा रही हैं। अभी चंद रोज़ पहले भी उत्तर प्रदेश जो इंडिया की स्टेट है, वहाँ पर इलाहाबाद का सिटी है, इलाहाबाद में शेरशाह सूरी के ज़माने की मस्जिद को गिराया गया है। शेरशाह सूरी के ज़माने की इतनी तारीखी मस्जिद, कई सौ साल पुरानी मस्जिद, उसको गिराया गया है। इंडिया की मुस्लिम हिस्ट्री को डेमोलिश करने का सिलसिला ज़ोरों शोर के साथ जारी है, उसको गिराया गया है। और बड़ा एक मखबूतुल हवास किस्म का रीज़न उन्होंने, बेवकूफ़ाना रीज़न दिया है। आ, ये जो योगी आदित्यनाथ की गवर्नमेंट है, उन्होंने कहा कि भाई हम ना रोड को वाइड कर रहे थे, अब ये सदियों से मस्जिद है उधर, सदियों से, रोड शोड बाद में बने हैं ये वहां पर जितने भी हैं, तो इन्होंने रोड को वाइड करने का बहाना बनाकर शेरशाह सूरी के ज़माने की मस्जिद गिरा दी है। और पिछले एक हफ्ते के अंदर तीन चार चर्चों पे तो वैसे ही अटैक हो चुके हैं। वहां पर जो जीसस के स्टेचूज होते हैं वो भी तोड़े गए हैं और वहां पर पादरियों को उन्होंने मारपीट की हुई है। इतने ज़्यादा हर रोज़ वहाँ से ख़बरें आ रही होती हैं मीडिया के अंदर और सोशल मीडिया पे कि ये सारा कुछ हो रहा है और रूलिंग पार्टी के लोग कर रहे होते हैं। तो उधर क्या अमरीकी सत्तू पी के सोए हुए होते हैं? उनको नज़र नहीं आती वहाँ पर ह्यूमन राइट्स की वायलेशन क्या होती है? लेकिन इंडिया उनके साथ है इंडो पैसिफिक में, तो वहाँ मुंह नहीं खोलते, वहाँ सब अच्छा है, बहुत कमाल की, बहुत ज़बरदस्त। जबकि दूसरे जो न्यूट्रल मुल्क हैं बेचारे, या जो थोड़े से चाइना की साइड पे होते हैं ना, उधर तो ये बड़ा माइक्रोस्कोप लेकर बैठे हुए होते हैं, ज़रा सी कोई बात नज़र आ जाती है ना तो ह्यूमन राइट्स इनका जो है ना जाग जाता है। क्रोशिया के सदर ने कहा है, वैसे कल से उनका वीडियो वायरल हुआ पड़ा है वहाँ के सोशल मीडिया में, क्रोशिया के सदर इमरान खान वाली बात कर रहा है कि हम क्या तुम्हारे नौकर हैं, तुम्हारे गुलाम हैं कि तुम जो बोलोगे हम वो करेंगे। क्रोशिया के सदर ने अमेरिकन को कहा है कि आप हमारे ऊपर प्रेशर नहीं डाल सकते इस तरह से। उनको भी, उधर भी, यानी सारी दुनिया में ये हो रहा है कि इधर you are with us और अगेंस्ट अस, वही अमेरिका की पुरानी मेंटालिटी है, जबकि यही मेंटालिटी उनके डाउनफॉल का भी सबब बनी हुई है, लेकिन अमेरिकन समझने को तैयार नहीं है।